गेमिंग प्रोसेसर स्मार्टफून अर्ल सेविंटी थाउजन तो यार आज इसी टॉपिक की बात करेंगे बात करते हैं नंबो फाब की नंबो फाब की बात करने से पहले भी मैं आपको इतनी बात कहा देना चाहता हूँ कि वीडियो के एंड में मैं कंक्लूजन बताता आपके लिए बैस्ट होने वाला तो उसको मिसाट मत किया करो वीकूज वह आपको ही बैनिफिट करेगा तो अभी बात करते हैं नंबो फाब की नंबो फाब की बात करो नंबो फाब पर यहार मैंने रखा है सैमसंग गलाक्सी M31S को तो बही अगर आपका बईरस तारा जारे आपको एक नौन चानी स्मार्टफून चाहिए आप इस स्मार्टफून के और जा सकते हो सैमसंग की और से स्प्राइज रेजिमें आपको दो स्मार्टफून देखने को मिलते हैं एक आता है सैमसंग गलाक्सी M31S एक आता है सैमसंग गलाक्सी F41 लेकिन मैं आपको जो रिकमेंड करने वालों वो सैमसंग गलाक्सी M31S ही करने वालों विकर आपको एक प्रीमियम डिजाइन देखने को मिल जाता है अगर आपको एक पृटों को बहुत ही जादा सूट करते है ब्लैक कलर और ब्ली कॉलर में आपको देखनी को मिलेगा को सूपर आमलेट डिस्पले देखने को मिल जाती है जो की गुरीला ग्लास थ्री की परड़ाइशन के साथ देखने को मिलते हैं तो आपको इंडोर एक्सपिरेंस एंड का बिकर इसमें आपको X9 960 11 देखने को मिल जाता है जो कि इतना प्रसाइसर तगड़ा नहीं है एज कंपेरिजन किया जाए जो मैं आगे आपको स्मार्टफून बताऊंगा ठीक है दो वेड़ में स्मार्टफून देखने को मिलता है 6GB RAM के साथ 8GB RAM के साथ प्लस आपको microSD card slot भी मिल जाता है तो storage का कोई पंगा नहीं रहे गया triple camera मिल जाता है 64MP के साथ उसमें आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो प्लस आपको 32MP के साथ सेल्फी में भी आपको 4K वीडियो अप्शन देखने को मिल जाता है 6000MG की बैटरी मिल जाती है 33W का fast charging मिल जाती है और worst charging भी स्पूर करता है fingerprint and face lock वेगारा भी देखने को मिल जाता है प्राइज रिंज में आपको ये smartphone देखने को मिल जाता है 2 वन में आता है 6GB के और जाना जाते हो आप उसके और जा सकते हो अपने 8GB के और जाना है आप उसके और भी जा सकते हो आपके लिए ये smartphone perfect deal होने वाला अगर मैं इसके specification की बात करूँ आपको April 2021 model देखने को मिल जाता है 6.8 inch के साथ आपको IPS LCD मिलेगी जो की 120 refresh rate के साथ देखने को मिलती है उसके बाद आपको 6GB प्लस 128GB विरिट जो है वो आपको 17 साहिक के price range में प्रॉक्स से देखने को मिल जात है जो की 8 nanometer technology के साथ बेज़ जाए लाइक अगर आपने multi-dasking करनी है gaming करनी है आपके लिए ये smartphone perfect deal होने वाले आपको 108 megapixel के साथ triple camera मिल जाता है जिस पर आप 4K video shoot कर सकते हो 30fps पर 32 megapixel की selfie मिल जाती है सेलफी में भी आपको 4K option मिल जाता है 6000 डैमेज की battery देखने को मिल जाती है moto G16 में तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया moto G16 के लाइक इसका camera quality बहुत अच्छी है 4K में shoot करना जाते हो front camera में back camera में vlogging करनी है videos बनानी है tik-tok बनानी है आप इस smartphone के और जा सकते हो big battery मिल जाते है 6-7 damage की battery अगर आपने high setting पे gaming भी करनी है तो आपका जो battery है वो जल्दी खतम नहीं होने वाली gaming करना जाते हो multi-tasking करना जाते हो आपके लिए भी best होने वाले विकास प्रसाइस में आपको तगड़ा देखने को मिल जाता है जो कि gaming के लिए profit हो सकता है अगर आपने gaming के लिए smartphone लेना है motor की और जाना जाते हो आप जा सकते हो buying link description box में देखने को मिल जाएगा च्यागूड करना जाते हो च्यागूड कर सकते हो अगर purchase करना है प्रचेज भी कर सकते हो आगे बात करते है नम्बो त्री की नम्बो त्री की बात करें नम्बो त्री पर यार मैंने रख़्ाया realme 8 pro को तो सबसे पहले इसका प्राइस सोड़ा से निक्रीज हो सकता है अगर आपको स्मार्ट फोन चाहिए यह तीन वेट जो स्मार्ट फोन है आपको लाइक 15000,600,700,800 के प्राइस प्रो ठीक है इन में से जो भी स्मार्ट फोन आपको सही लगते है आप जा सकते हो लेकिन मैं आपको स्पैसिफिकेशन बताऊंगा स्पैसिफिकेशन की बात करो आपको मार्च 2021 मॉडल देखने को मिल जाता है शुपर अंधन थे लगाल जूटीछ thirsty लेकिन स्पासिप मिलती है लेकिन अपको 2008 और आपशिन मिलता है लेकिन之前 में में ऐसे कही features मिल जाते हैं जो आपकी video recording को photos को बहुत आगे तक लेकर जा सकते हैं आपको 4500 damage की battery मिल जाती है 50 watt की आपको fast charging मिल जाती है reverse charging sport करता है चार colors में देखने को मिलता है minus point सिर्फ एक है कि आपको plastic frame में देखने को मिलेगा तो case dal crease को use करना पड़ेगा तो your main specification मैंने आपको बता दिया realme 8 pro के अभी minus point सिर्फ इसकी battery देखने को मिलती है अगर आपको big battery चाहिए तो 4500 damage की battery देखने को मिलती है जो मैं और smartphone बताँ को उनमें से आपको 600 damage की battery तो minimum देखने को मिली जाती है तो आप देख लेना अगर आपने smartphone के और जाना है भी आप इस smartphone के और जा सकते हो इसका processor दगड़ा है अगर आपको realme का ही smartphone चाहिए मैंने आपको पहले भी बता दिया अगर आपको 17500 हो जाता है या 18000 हो जाता है आप इस smartphone के और जा सकते हो अगर आपको जो camera है वो सच में अच्छा देखने को मिल जाता है अगर आपको camera matter करता है तो realme 8 pro जो है आपके लिए best deal हो सकता है आगे बात करते है नमबर टू की बात करूं नमबर टू पर मैंने रख्या Poco X3 को इसको नमबर टू पर रखने का एक रीजन है विकस 2020 में बहुत बिका बहुत लोगों ने पसंद किया अगर आपने हाई सैडिंग पे गेमिंग करने है मुल्टी टास्किं करने हैं कैमरी के कॉर्डिंग चाहिए जाकर आपको अच्छा डिजान चाहिए आपके लिए best deal होने वाला है प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ आपको बिक बैंटरी देखने को इसमें भी मिल जाती है कि आपको वो चीज़ क्लियर हो जाए अभी मैं स्पैसिफिकेशन की बात करूं आपको स्टमब 2020 मॉडल देखने को मिल जाता है इपस LCD देखने को मिल लगी जो की 120 रिफ्रेशचेर के सा देखने को मिल लगी प्लस गोरिला ग्लास 5 की प्र्डैक्षन भी देखने को मिल जाती है आई पी 53 डॉस्त प्रूफ रेटिंग को मिल जाती है चिपसेट की बात है को स्नाप्रकेट 732GS में भी देखने को मिल जाता है जो कि 8 नानोमेटर टेक्नोलिजी के साथ बेस्त है ती डीडे में स्मार्टफून देखने को मिल जाता है 20 मेटाइक्सल के साथ सेल्फी मिल जाएगी 6,000 एमेज की बैंडरी मिल जाती है सब कुछ देखने को मिल जाता है तो मतलो fully loaded है बस IPS LCD देखने को मिल जो की 120 डिफ्रेश्ट के साथ देखने को मिल जाता है अगर सुपर एमलर डिस्क पे होती ना तो फिर भी मैं इसको number 2 पर या number 1 पर ही रखने वाला था तो अगर आपने जाना POCO X3 के और आप जा सकते हो अगर आपने स्मार्टफोन को चागड़ करना है भी आप चागड़ भी कर सकते हो आप पतके और Redmi Note 10 Pro की भई अगर आपने स्मार्टफोन के और आप इस स्मार्टफोन के और भी जा सकते हो 17000 के प्राइस रेंज में आपको पूरे ही देखने को मिल जाता है बाइंग के लिंग की देस्क्रिप्शन ब्समें पर रवाइड किया हुआ है बात करूं मैं स्पीसिकेशन की तो मार्स वेंटी वन मॉडल देखनी को मिल जाते है 6.67 इच की एंव ले डिस्प्ले देखनी को मिल जाते हुए जो कि 120 डिफैस्ट के साथ आती है गृुलापी प्रेक्शन भी देखने को मिल जाती है आई पिफिफ्टी तरी देस्ट प्रूफ रेटिंग मिल जाता है उपरेटिंग सिस्टम अंडुड 11 मिल जाता है चिपसेट स्टैप्रकेट सैवर थरी टू जी देखने को मिल जाता है एट नेनोमीटर टेकनोलोजी के साथ बेस्ट एक सो आठ मेगापक्सल के साथ कामरा मिल को सबस्क्राइब तो यह स्मार्टफोन भी नाट करते है तो तो चाहिए मैं वह आपको वह भी बता दिया, Poco का चाहिए, वह भी बता दिया, Realme का स्मार्टफून भी बता दिया, Moto भी बता दिया, Samsung भी बता दिया, तो conclusion यह है, तो CDC बात भी अधर आपको बिग बैटरी जाहिए, तो Realme का स्मार्टफून आपके लिए नहीं बना, जो की like gaming के लिए best नहीं है, लेकिन जो मैंने आपको चार स्मार्टफून बताए, वो gaming के लिए, multitasking के लिए best होने वाले है, जो भी आपके price range में set बैठता है, जो भी आपको brand असाही लगते है, आप उसके और जा सकते हो, buying link सभी के description box में देखने को, मिल जाएंगे, को बेदना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना, उनको भी कहताना कि चैनल को गौते है, सब्सक्राब, वीडियो को गरते लाइक, और इस्टागर आपके काले फॉलो, link को गारा, description box में देखने को मिल जाएंगे, तो मिल दे नाक्स्ट वीडियो मेंने वीडियो के साथ, thank you. किया दोस्तों कि चैनल के सबस्यम्ट क 요 सत्की काने बाते है, जाल किया तोस्तों के सम्क्राइक, और इसक्राइक, तो मिल झीडियो ठाज helmet, जाल किरु़ है, आल कि झाल कि उते यहादे, तोस्तों के अधमें ДНет, सी ए, सी जाल कि त nóी में, सी आपके हैं खंगी हैं, ए तोने